नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। हम लोग देखने जा रहे हैं सहकारिता विभाग से संबंधित एक महत्वपूर्ण विषय computer, और computer का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है input और output device. तो आइए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और कोशिश करेंगे कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को लगाने की। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस डिवाइस का उपयोग वॉइस कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो इसमें इस्तेमाल किया जाता है किसका? तो माइक्रोफोन का यूज किया जाता है। किसका? माइक्रोफोन का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा टेम्परेरी output है? तो टेम्परेरी output device, इसमें से output कौन सा है? तो ये सॉफ्ट कॉपी टेम्परेरी output होता है, जिसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, किसका उपयोग आमतौर पर computer में ध्वनि input के लिए किया जाता है? तो ध्वनि input के लिए उपयोग किया जाता है माइक्रोफोन का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन सा एक पॉइंटिंग डिवाइस है? तो पॉइंटिंग डिवाइस होता है माउस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, इंकजेट प्रिंटर एक इमेज को कैसे प्रिंट करता है? तो ये प्रिंट करता है कैरेक्टर की स्प्रे प्रिंटिंग से करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, एक खाली स्थान एक प्रकार का प्रिंटर है जो प्रिंट करने के लिए एक स्याही रिबन को प्रभावित करने वाले पिन का उपयोग करता है। तो ये उपयोग करता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखिएगा, किस प्रकार का प्रिंटर प्रिंट करने के लिए स्याही का छिड़काव करता है? तो स्याही का छिड़काव करने का काम करता है इंकजेट प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रिंटर देखिएगा, कीमत और परिचालन लागत के मामले में कौन सा प्रिंटर सबसे सस्ता है? तो ये सस्ता पड़ता है इस मामला में लेजर प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिएगा, कौन से डिवाइस में एक बेलना का ड्रम होता है जिसे तस्वीर ग्राही कहा जाता है? तो इसमें होता है आपका लेजर प्रिंटर में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन देखिएगा, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर निम्न प्रकार के प्रिंटर का उदाहरण है। तो ये किस प्रकार का प्रिंटर का उदाहरण है? तो ये है इम्पैक्ट प्रिंटर का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, लेजर प्रिंटर संबंधित है। तो लेजर प्रिंटर किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है आपका पेज प्रिंटर से। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखिएगा, लेजर प्रिंटर से संबंधित है। तो लेजर प्रिंटर से संबंधित होता है पेज प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा प्रिंटर आमतौर पर डेस्कटॉप पब्लिशिंग हेतु उपयोग किया जाता है? तो डेस्कटॉप पब्लिशिंग के लिए उपयोग किया जाता है लेजर प्रिंटर का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, किस प्रकार का प्रिंटर छवियों को प्रिंट करने के लिए लेजर बीम का उपयोग करता है? तो लेजर बीम का उपयोग करने का काम करता है लेजर प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला हो जाएगा, कैरेक्टर प्रिंटर है जो एक समय में एक कैरेक्टर प्रिंट करता है। तो एक टाइम में एक कैरेक्टर प्रिंट करने का काम करता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला, खाली स्थान प्रिंटर लाइन बीम और इंक पार्टिकल को पेपर से संचालित कर आउटपुट को प्रिंट करता है। तो ये प्रिंट करने का काम करता है लेजर प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, एक निर्गम कागज के मुद्रण हेतु वह प्रिंटर जो प्रकाश किरण का उपयोग करता है और स्याही के कण कागज पर संचालित होते हैं उसे उसका अच्छा वर्गीकृत किया जाता है। तो किसके रूप में किया जाता है? तो इसमें देखिएगा ये किया जाता है आपका लेजर प्रिंटर के रूप में। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का दूसरा नाम है। तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का दूसरा नाम होता है इम्पैक्ट प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, लेजर प्रिंटर होता है। तो लेजर प्रिंटर कैसा प्रिंटर है? तो ये होता है आपका पेज प्रिंटर होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला है स्कैनर है। तो स्कैनर एक क्या है? तो input device है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा एक बिंदु और अनुरेखण अनुकरण नहीं है? तो ये नहीं है तो कीपैड नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एक output device नहीं है? तो output device स्कैनर नहीं है, ये input device है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, लाइन पेन क्या है? लाइट पेन ना, लाइट पेन क्या है? तो लाइट पेन होता है ऑप्टिकल input device, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा एक output device है? तो output device है इसमें का प्रिंटर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा आधुनिक कुंजी पटल लेआउट है? तो ये है आपका क्वेरिटी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, यह एक कैरेक्टर प्रिंटर नहीं है, तो कैरेक्टर प्रिंटर कौन सा नहीं है? तो बैंड प्रिंटर कैरेक्टर प्रिंटर नहीं होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, एक मल्टी फंक्शन device में शामिल होता है, तो स्कैनर, प्रिंटर और फोटोकॉपियर तीनों शामिल होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, computer हेतु आवश्यक आईसी चिप सामान्यतः किसका बना होता है? तो ये बना होता है सिलिकॉन का बना होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा device आपको कागज के दोनों तरफ मुद्रण करने देता है? तो ये दोनों तरफ मुद्रण करने देने का काम करता है कौन सा प्रिंटर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ड्यूप्लेक्सर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिएगा, पेपर के दोनों तरफ स्वचालित रूप से प्रिंट करने की अनुमति देता है, तो अभी देखे थे कौन सा, डुप्लेक्सर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, स्याही जेट प्रिंटर या बैंड प्रिंटर को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो इसको वर्गीकृत किया गया है किस रूप में? तो लाइन प्रिंटर के रूप में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, टॉगल की नहीं है, तो टॉगल की कौन सा नहीं है? तो ई एस सी, ये क्या नहीं है? टॉगल की नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक टॉगल की है? तो टॉगल की कौन सा है? तो इसमें का टॉगल की हो जाएगा आपका कैप्स लॉक हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, लैपटॉप पर्सनल computer के कीबोर्ड पर निम्नलिखित में से कौन सी कुंजी केवल एक ही होती है? तो इसमें का केवल एक ही कुंजी होता है, कौन सा? तो टेब की एक ही होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखिएगा, कीबोर्ड का उपयोग करते हुए निम्नलिखित में से किस कुंजी का उपयोग बड़े अक्षरों को लिखने के लिए किया जाता है? तो बड़े अक्षरों को लिखने के लिए किया जाता है किसका उपयोग? तो कैप्स लॉक का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, न्यू लाइन कैरेक्टर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो इसमें उपयोग किया जाता है इंटर का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य कथन को मैं डायरेक्ट यहाँ से बता दे रहा हूँ। असत्य कथन है इसमें का सीपीयू को computer सिस्टम का तृतीयक संग्रहण स्टोरेज भी कहा जाता है, ये नहीं कहा जाता। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो सत्य छांटना था। अगला प्रश्न देखिएगा, कर्सर बिंदु के दाईं ओर दिखाई देने वाली संप्रतीक मतलब कैरेक्टर को हटाने के लिए निम्नलिखित में से किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो इसमें उपयोग किया जाता है डिलीट की का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। कुछ क्वेश्चन इसमें का बाकी है तो इनपुट और आउटपुट का एक और पार्ट में बना दूंगा। इसी प्रकार की वीडियो आपको लगातार मिलता रहे, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा, ताकि हम लोगों को लगातार सपोर्ट मिलता रहे।